कभी देखा नहीं है, पर इतनी तेज धूप है, आप लोगों को भूप प्यास लग रहे ही होगी, आप लोग अंदर चल कर कुछ खा लीजे। महिला की बात सुन, पहले एक गुजुर्ग ने उससे पूछा, क्या तुम्हारे पती घर पर है? वो तो इस वक्तान कर गए है, तो हम आपके घर नहीं आ सकते हैं। महिला की बात सुन, बीच में बैठे बुजुर्ग बोले, शुक्रिया बेटी, पर हम तीनों एक साथ किसी के भी घर नहीं जाते। पर ऐसा क्यूं? देखो बेटी, ये जो मेरी बाई और बैठे हैं, इनका नाम दौलत है, और जो मेरी दाई और बैठे हैं, इनका नाम सफलता और मेरा नाम प्यार है। जैसा कि मैंने तुम से कहा था, कि हम तीनों एक साथ किसी के घर नहीं जाते, अब ये तुम पर निर्भर करता है, कि हम तीनों में से तुम किसे अपने घर ले जाना चाहती हो। बुजुर्ग की बात सुन महिला सोच में पड़ गई, उसके लिए निर्णाय करपाना थुड़ा मुश्किल हो गया, उसने सोचा क्यों न अपने पती की मदद ली जाए, वो भीतर गई और उसने अपने पती को सारी बात बताई, पत्नी की बात सुनने के बाद पती बोले, मुझे लगता है हमें दौलत को अपने घर ले आना चाहिए, क्योंकि उसके आते ही हम माला माल हो जाएंगे, नहीं नहीं, मुझे तो लगता है कि हमें सफलता को ले आना चाहिए, क्योंकि उसके आते ही हम जिंदगी में वो सब हासिल कर पाएंगे, जिसकी हमें इच्छा है तभी पास ही ले बैठी, इनकी दस साल की बेटी बोल पड़ी ममा ममा, पर मुझे लगता है कि हमें उस प्यार नाम वारे दादाजी को घर बुलाना चाहिए ताकि हमारा घर खुशियों से भर जाए बेटी की बात पती पत्ती को जच गई और उन्होंने आंगन में जाकर प्यार नाम के बुज़ुर्ग से घर के अंदर आने का आगरह किया प्यार नाम वाले बुज़ुर्ग आगे बढ़े पर ये क्या इनके पीछे पीछे दौलत और सफलता नाम के बुज़ुर्ग भी घर की योड़ चल पड़े ये देख मैला को आश्यर है हुआ और उसने बुजर्ग से पूछा पर आपने तो कहा था कि आप में से सिर्फ एक ही घर के अंदर आ सकता है अब आप पीनो बेटी मैंने बिल्कुल सही कहा था अगर तुमने दौलर या सफलता में से किसी एक को चुना होता तो बाकी दो घर के बाहर ही रह जाते पर क्योंकि तुमने प्यार को चुना है सो जहां प्यार रहता है वहाँ दौलर और सफलता तो खुद बखुद चली आती है